नमस्कार आप देख रहें इंटर्फैक्ट यूट्यूब चैनल वेस्ट इंडिज के साथ इंडिया का पर्फरमस देखते हुए सभी लगों को यह लगने लगा है कि इंडियान टीम फिवचर में जो वर्ल्ड काप आ रहे है उसमें बिल्कुली कमफ़ड़ेबल नहीं होंगे इस बातों से पाकिस्टान के क्रिकेट कैप्टेन रसीद लतीव ने भी कमेंड करा है उन्होंने साथ साथ बोले हैं मेडिया के सामने की इंडियान टीम बिल्कुली कमफ़ड़ेबल नहीं है फिवचर वर्ल काप के लिए मतलब की 2023 का जो वर्ल काप आ रहे है सेप्टमबर म लेकिन उन्होंने एक सबसे बड़ी बात कह दी है उन्होंने बोले है की इंडियान टीम हंड्यड पार्संट सही होंगे उस वर्ल कप में अगर विराटकौली को कैप्टेन किया जाए विरट कोली एक ऐसा नाम है जो हमेंसा इंडियान टीम को मौच से वाचाया है इस वर्ल्ड कब में मैंद्रे सिंग धोनी का होना कि इतना जादा संभबना है वो किसी को नहीं पता है लेकिन मैंद्रे सिंधनी का जो कैप्टेंशी का जगा अगर विराट कोली ले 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 तो बहुती बड़ी बात बन सकते है पाकिस्तान और इंडिया का जो रिस्ता राजनेकिती के दीख से देखा जाए तो बहुती जादा गंदी की उसे भरा हुआ है अलेकर किकेट एक ऐसा खेल जहां पेपाकिस्तान और इंडिया का अब लड़ाई बिल्कुली खता हुँचुका है पकिस्तन का हर प्लेयर और इंडिया का हर प्लेयर एक दूस्ट्रे को बहुत जादा रिस्पेक्ट करता है अभी और इसके दोरन कोई भी किसी के उपर की चड़ नहीं फेगता है अब रासिद लतीव के बाद करें तो बिरेट को लिप के उपर उनका एक कमेंट साफ साफ जाह होते हैं कि सभी प्लेयर सभी को रिस्पेक्ट बहुत ज़्यादा देते हैं अब देखने वाली बात यह होगी कि अपकमिंग वर्ल्ड कप में इंडियन टीम में कौन-कौन रहते हैं और कौन कैप्टेन बनते हैं और महंद्र सिंग धुनी को आप कितना कितना जादा मीस करेंगे अगर वह इस टीम में नहीं होंगे तो कमेंट में जरूब देएगा फिलाल इस वीडियो में इतना ही सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को लाइक कीजिए में अगले वीडियो में गुड़ बाई